Ram Ram, जय हिंद। आज बात करेंगे वाकई में एक्चुअल टीचर के बारे में और सोशल मीडिया के टीचर के बारे में। देखो, जितने भी तुम सामने थंबनेल में टीचर देख रहे हो, ये वाकई में मास्टर हैं, ठीक है। इनको हम लोग टीचर बोलते हैं, अध्यापक बोलते हैं, गुरु बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो टीचर है, इनका प्रॉपर काम क्या है? पढ़ाना। इनका काम है प्रॉपर पढ़ाना। ध्यान से सुनना हम क्या कह रहे हैं, और खासकर जो लोग भैया ssc ki taiyyari कर रहे हैं उनके तो हाथ जोड़ के विनती, ध्यान से सुनना जरा, ठीक है। वो टीचर, देखो टीचर का मतलब ये नहीं होता है तुम्हें सिर्फ वो पढ़ाएगा, इस चीज़ को तुम लोग समझ नहीं पा रहे हो। टीचर का मतलब ये नहीं होता है वो सिर्फ तुम्हें सिलेबस बताएगा, ना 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 बॉस। टीचर का मतलब ये होता है वो तुम्हारी यहाँ बुद्धि खोलता है, समझो इस बात को। टीचर का मतलब रटवाना नहीं होता, टीचर का मतलब होता है यहाँ से तुम्हारी बुद्धि खोले, वो तुम्हें एकदम रियलिटी चेक देने की कोशिश करता है, वो होता है टीचर, ठीक है। तो अब जरा हम आज बात कर लेते हैं। देखो सबसे पहली बात, जो तुम थंबनेल में टीचर देख रहे हो, ये वो टीचर हैं जो तुमसे फीस लेते हैं अच्छी खासी, हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ, सोलह सौ, दो हज़ार तक, और बिल्कुल बढ़िया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इनको टीचर हम बोलते हैं। नाम कुछ गिना देते हैं, शायद तुम्हारे फेवरेट हो इनमें कोई, कुमार गौरव सर, राकेश यादव सर, और क्या कहते हैं उनको, गोपाल वर्मा बेस्ट टीचर है, गगन प्रताप बेस्ट टीचर है, नीतू मैम बेस्ट टीचर है, अभिनय मैम बेस्ट टीचर है, पवन राव बेस्ट टीचर है, ठीक है। कुछ नाम हम भूल रहे हैं तो उसके लिए क्षमा कर देना, ठीक है। और अंकित भाटी बेस्ट टीचर है, नवीन सर, नवीन सर हाँ जीएस पढ़ाते हैं शायद, अंकित भाट, अंकित रोजगार विद अंकित चैनल पे बेस्ट टीचर है। अब देखो ये लोग टीचर हैं, इनका फुल टाइम है तुम्हें पढ़ाना। ये फुल टाइम तुम्हें पढ़ा रहे हैं क्योंकि इन्होंने अब एज अ करियर इसको अडॉप्ट कर लिया। अब अगर इसको तुम्हें पढ़ाना वो छोड़ भी देंगे, उन्होंने इतना कमा लिया है, लेकिन फिर भी वो पढ़ा रहे हैं, जबकि उनके पास अभी इतना पैसा है कि वो ज़िंदगी भर अब अय्यासी करेंगे ना, उसका भी पैसा आ चुका है उनके पास, फिर भी वो तुम्हें आठ आठ दस दस घंटे दिन के पढ़ा रहे हैं, ठीक है। पैसा वो लेंगे, जाहिर सी बात है, पैसा कौन नहीं लेता है, लेकिन वो टीचर है क्योंकि उनका प्रॉपर काम वही है, ठीक है। वो पैसे से ऊपर उठ चुके हैं, पैसा ये है वो ऊपर उठ चुके हैं, क्योंकि अगर वो नहीं भी कमाएंगे अब उनके पास पर्याप्त है, ठीक है। तो वो पैसे से ऊपर उठ चुके, अब उनका काम है पढ़ाना, और वो काम पढ़ाना अब इसलिए है क्योंकि वो अब तुम्हें पढ़ाएंगे तुम्हारे सिलेक्शन के लिए। जितने भी टीचर हम तुम्हें बता रहे हैं ये तुम्हें पढ़ाएंगे अब सिलेक्शन के लिए कि तुम सेलेक्ट हो जाओ, क्योंकि इनका पैसे से अब कोई वो नहीं है क्योंकि उन्होंने कमा लिया है। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं कि तुम्हें पाँच सौ रुपये में कोर्स बेचेंगे फिर तुम्हें वैल्यू नहीं रह जाएगी कोर्स की, ठीक है। इस चीज़ को समझो थोड़ा सा, ठीक है। तो ये जो टीचर हैं इनको कहते हैं ये तुम्हारी लाइफ में वैल्यू ऐड करते हैं। और जो टीचर तुम्हें बार बार तुम्हारी गरीबी का एहसास दिला रहा ना, सच बता रहा है, वो टीचर तुम्हारी मेंटेलिटी पे, दिमागी हालत तुम्हारी कमज़ोर कर रहा है। अब यहाँ पे खान सर की बात ना करना, वो जो कहने लगते हैं कि हमने इतने कम में कोर्स किया, वो एक एक्सेप्ट एक्सेप्शनल है, मतलब वो तो उनकी बात ही नहीं कर सकते, वो आदमी ही अलग है, ठीक है। तो यहाँ पे हम कह रहे हैं जो वैल्यू एडेड टीचर होते हैं ये वाले, ये क्या करते हैं, पैसा जरूर तुमसे लेते हैं लेकिन तुम्हारी लाइफ में बहुत कुछ तुम्हें दे के जाएंगे, क्योंकि इनका अब मोटिव सिर्फ पैसा नहीं है। इस चीज़ को थोड़ा समझो बात को, इनका सिर्फ मोटिव अब पैसा नहीं है, इनका मोटिव है तुम्हारा सिलेक्शन कराना, क्योंकि तभी तुम देखते हो डेली नए ये लोग एक तो इतनी मेहनत करते हैं जितना तुम लोग नहीं करते होगे, कि नए नए सवाल ले आते हैं, नए नए जो एडिट जो अपडेट क्वेश्चन होते हैं वो तुम्हारे लिए लेके आते हैं। इन टीचरों की बात नहीं कर रहे हैं, इन टीचर्स के लिए रिस्पेक्ट है, हाथ जोड़ के, और बहुत सारी लंबी लिस्ट है जो कि तुम ज़्यादा देखते हो, उन टीचर्स की हम बात कर रहे हैं, ठीक है।
टीचर्स दिक्कत किन से, हम उनके बारे में आज बात करेंगे। ये है सोशल मीडिया के, सिर्फ सोशल मीडिया के टीचर्स। सोशल मीडिया के टीचर्स का मतलब थोड़ा सा समझ लेना। सोशल मीडिया के टीचर में सबसे पहले कौन से आते हैं? ये जो भैया सेलेक्ट हो चुके हैं, ये बहुत ज्ञान देते हैं। जो सेलेक्ट हो गए हैं ये बहुत ज्ञान देते हैं, बहुत बड़े लेवल पे ज्ञान देते हैं। देखो सीधी सी बात ये समझो, अगर तुमने नौकरी पा ली है, तुम्हें नौकरी मिल गई है, इसका मतलब ये नहीं है कि तुम मास्टर बन गए हो भैया, समझ रहे हो। अगर आपको नौकरी मिल गई है तो आपका मतलब ये बिल्कुल सेंस नहीं बनता है कि आप मास्टर बन गए हो। टीचर में स्टूडेंट में बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। स्टूडेंट टीचर बन सकता है लेकिन हर स्टूडेंट टीचर नहीं बन सकता है। कुमार गौरव सर उत्कर्ष क्लासेस में एक स्टूडेंट थे, वहाँ पे जो उत्कर्ष क्लासेस के फाउंडर हैं उन्होंने पिक किया कि यार ये पढ़ा सकता है, और उनको जब पढ़ाना शुरू किया उन्होंने तो इतना धुआंधार पढ़ाया कि लोगों को एकदम दिलों में छा गए। तो उन्होंने, उनकी नज़र थी टीचर वाली कि उनको पता था कि ये टीचर बनेगा, उन्होंने पिक कर लिया उसको कि तुम पढ़ाओ आके। इस चीज़ को तुम्हें समझना पड़ेगा, क्योंकि कुछ लोग आएंगे अभी कहने लगेंगे वो भी तो स्टूडेंट थे। नहीं, स्टूडेंट थे लेकिन उनके अंदर कैपेबिलिटी थी टीचर की। राकेश यादव सर भी स्टूडेंट थे, एग्जाम निकाला, उन्होंने पढ़ाना चालू किया, उनको अपनी कैपेबिलिटी समझ में आ गई। अब तुम पैसे के लिए बोलो, पैसा सबको कमाना है, सीधी सी बात ये समझो, ठीक है। अभिनय सर, अभिनय, अभिनव, एक तो उनका नाम कंफ्यूज हो जाते हैं हम, ठीक है। पाँच पाँच बार सीरीज मतलब सीरियल से एग्जाम निकाला है उन्होंने चार से पाँच बार, तो उनके अंदर वो कैपेबिलिटी थी। इस चीज़ को इसलिए तुम लोगों को समझना पड़ेगा। जो सोशल मीडिया के टीचर्स हैं सिलेक्शन लेके और तुम्हें पढ़ाने लग रहे हैं, हम ये कह रहे हैं किसी का सिलेक्शन नहीं हुआ है, वो तुम्हें पढ़ा रहा है, तुम्हें समझ में आ रहा है, वो बेस्ट टीचर है, समझो इस बात को। ये जो सेलेक्ट हो गए हैं इनके पास दिन का तीन से चार घंटा तो बचता है, इनके पास दिन का खुद के लिए तीन से चार घंटा बचता है प्रॉपर वाला, ठीक है। और जब आप पढ़ाते हो, समझो मेरी बात को, चाहे जितने होशियार हो, जब आप पढ़ाते हो पढ़ना पड़ता है। पहले जब हम पढ़ाते थे तो हमें भी पढ़ना पड़ता था, ठीक है। इस चीज़ को समझना पड़ेगा कि आप कितने भी बड़े से बड़े टीचर हो, बिना रिवाइज करके, बिना चीज़ों को पढ़े आप नहीं जा सकते हो। कितने भी बड़े से बड़ा सिंगर हो, अगर उसने रियाज नहीं किया है, उस चीज़ का मतलब प्रैक्टिस नहीं करी है, वो स्टेज पे जाके गाना नहीं गा सकता। इसी तरीके टीचर होता है। अब इनके पास तीन से चार घंटे का टाइम है, इसमें ये तुम्हें पढ़ा भी देंगे, इसमें ये तुम्हें पढ़ा भी देंगे, ठीक है, इसमें तुम्हें ये पढ़ा भी देंगे। और दूसरी बात ये समझो, अपनी नौकरी भी कर लेंगे, इसमें तुम्हें रिवीजन करके ही पढ़ा देंगे। अरे जब तुम पढ़ते हो तो सिलेक्टेड पढ़ते हो, इस चीज़ को समझना पड़ेगा कि जब तुम किसी एग्जाम की तैयारी करते हो सिलेक्टेड पढ़ते हो, पूरी किताब तो नहीं पढ़ते हो, सब कुछ तो नहीं पढ़ने लगते हो। अब जो तुमने सिलेक्टेड पढ़ा है उस सिलेक्टेड को सामने वाले को नहीं पढ़ा सकते हो, क्योंकि जरूरी नहीं कि उसी से आए। तो इस चीज़ को थोड़ा सा तुम लोग बुद्धि में डालो, नहीं नाचते घूमोगे, ठीक है। उसके बाद ये लोग क्या करते हैं, तुम्हें सिंपथी देते हैं, सिंपथी देते हैं कि देखो हमने इतने स्ट्रगल से किया है, तुम्हें भी करा देंगे, काहे करा दोगे, हम खुद कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद ये टेलीग्राम पे आते हैं, टेलीग्राम पे आके क्या करते हैं, टेलीग्राम पे आके तुम्हें बताते हैं प्लानिंग। और एक आखिरी चीज़ से हम ये ख़त्म करेंगे वीडियो, क्योंकि अब मेरा हाइपर हो रहा माहौल, फिर गड़बड़ हो जाएगी बात। टेलीग्राम पे आके ये लोग जो तुम्हें टारगेट देने आते हैं ना कि आज तुम्हें ये करना है, कल तुम्हें छः चैप्टर पढ़ने थे, आज तुम्हें पाँच चैप्टर पढ़ने, तुम्हें तीन पन्ने लगाने, सौ क्वेश्चन करने, इनसे बिल्कुल बच के रहो, इनसे दूर दूर तक बच के रहो, वरना ये तुम्हें खा जाएंगे, हम बता रहे हैं तुम्हें, ठीक है। इसलिए प्रॉपर टीचर के गाइडेंस में अगर तैयारी कर रहे हो तब तो ठीक है, अगर प्रॉपर टीचर्स के गाइडेंस में तैयारी नहीं कर पा रहे हो, तुम सिर्फ इन लोगों के चक्कर में पड़े हो, तुम यकीन मानो ज़िंदगी भर घूमते रहोगे, सिलेक्शन नहीं होगा, इस बात की गारंटी हम दे रहे हैं तुम्हें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Ram Ram.